ओके अलो प्रेंट किसे हो आप समय विशी और आप देख रहें Bound to Invest YouTube चैनल इस वीडियो में हम देखेंगे एक सेर है जिसमें आपको ट्रेडिंग एंड इन्विस्मेंट का एक बहितरी इन सुने रा मोका दिखने को मिल ला है उसका हम फूल टेक्निकल एनालिसिस करेंगे तो दोस्तों अभी तक आपने हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लिजे क्योंकि हम एसे वीडियो हरो जग दिन लेते आते हैं और जो बाजो में गंटे वाला बटन है उसे जरूर दबा दीजे जिसको आपको हमारी नोटिविक्शन सबसे जो ये एंगे हैं तो ये सर defender आम अबिया चैनल आफी से सब्सक्राइब ये जिखेचे में वहाkemfest 고ण आफ सब्सक्राइब बना सब्सक्राइब आप जार जारा है तो इसमें क्या करते पेले एक trend line draw कर लें तो इसके लिए हम trend line के लिए ray यूज कर लेते तो एक नीचे से लेके ये और ये दो point में join करके trend line बनाए तो हाल फिला trend line के पास ही है लेकिन इससे थोड़ा अबोब है और इसने अपनी green candle बना दिये लेकिन ये starting है तो हो सकता है आगे वाने वाले दिनों तो आपको बेतर idea है तो ये थी हमारी दूसरी trend line वो बहुत दूर है तो इसके हम बात नहीं करेंगे सो इसको में निकाल भी देता हूँ चलो इसमें रख लेते बाद में निकाल देंगे बाद में अगर आप देखो तो ये एक point join करता हूँ और ये एक point join करता हूँ तो इसम ब्रेक करके जब अब हो गया बात भी नीचे आया तो इस पर भी सपोर्ट लिया तो अब हो गया नीचे तो मेरे को लगता था कि यह जोन में जो 150 के आसपास है तो इस जोन में मेरे को लगता था यह अपसेट देगा लेकिन इसने आज ही अपसेट देदी तो आप इस वह क्या आए कि बाइ कर सकते हो या तो क्या है कि बेट कीजिए इस जोन के आसपास आने का या तो कल देख लिजिए अगर कल भी अपसाइट दिखाई दे रही तब या पिसमें कोई अपना डीसिजन बना सकते हो लेकिन जो मेरा जोन था वो था 150 के आसपास अभी वो क्यों है वो भी तो यह हो गया वन विक से आपकी ट्रेंड लाइन वगेरा कुछ तो मेरे को लगता था यह नीचे आएगा हो सकता है आगे आने वाले दिनों में थोड़े यह डीप में आये और बाद में फिर से प्रोपर अपस्टार्ट स्टार्ट करें तो देखते अभी इसमें होता क्या है अभी में इसको क्या है कि वन डे पे सिप्ट कर लेता हूं तो आपको और ज्यादा बेटर आइडिया है अगर आप इसे वन डे पे सिप्ट करते तो आप कोई ट्रेंड लाइन तो वही रहेगी एक यह पुएंट यह उपर गया नीचे आया तो हो सकता था इदर यह अगरा कलर चेंज कर देता हूं रेड कलर लगते इसका तो लाश्ट लोग था वन फिप्टी का आसपास तो इसलिए मैं इसको वन फिप्टी का आसपास आने देना जाहता था लेकिन यह आज ही उपर चला गया वन सिक्ष्टी के आसपास से कोई दिक्कत ने अभी हम इसको देखेंगे तो जो हमारा यह था वन फिप्टी के आसपास तो यह हमारा पहला सपूर्टा लेकिन उससे पहले ही है अब निकल चुका है अगर आप वन और्स पे देखो के तो और एक आपको बात पता चलेगी इसमें आपको फोलिंग वेज देखने को मिला है तो इसको में यह यह था मेरी हो के डाइम फ्रेम के हिसाब से इसमें ले सकते हो लेकिन जो लॉंग टम वाले या आप इदर से एंटर हो जाओ या तो थोड़ा वेट करो वन फिप्टी के लेवल के आसपास आने का ऐसा हो भी सकता है आए यह इसा हो भी सकते है कि ना लेकिन आपको को एक decision लेना होगा या तो आप इधर से enter हो सकते हो या तो थोड़ा wait कर सकते हो तो ये था मेरी ओर से मनापुरम ने थोड़ा सा technical analysis और एक बात कि अगर आप इसमें RSI add कर रहे हो तो इसमें आपको divergence देखने को मिल रहा है सो मैं आपको वो भी बता देता हो RSI में एड कर लिया है इसको मैं थोड़ा बढ़ा कर लेता हूँ सो आपको थोड़ा दिके तो देखो आप इधर से देखो ये नीचे आ रहा है ओके मैंने नीचे जो polling wage की लाइनी वही आप लेके चलो लेकिन अगर मैं इसमें क्या कि RSI में ड्रो करता हूँ तो RSI में देखो आप इधर से एक अबव नीकल चुका है तो इसमें आपको RSI पे divergence भी देखने को मिला है जो भी एक bullish sign होता है किसी भी stock में तो मेरे हिसाब से अगर आप इधर से buy करोगो तो ये आपके लिए अच्छा रहेगा trading के लिए और investment के लिए भी अगर आप long term investment करना चाहते हो तो इधर से भी buy कर सकते हो या तो थोड़ा deep आने तो तब भी आपको एक मोका मिल सकता है तो ये था मेरी ओर से छोटा सा analysis मननापूरम के उपर अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगाओ अगर ये वीडियो आपको कहीं से भी अच्छा लगाओ तो प्लीज जारो like, comment and subscribe कर देना आप like comment करो करो तब भी तो हमें motivation मिलगा और इसे वीडियो आगे लेका आएंगे तो प्लीज जारो like, comment and subscribe कर देना चलिया मिलते अपने नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए टाग, goodbye, jai, nind